आगे बात करते हैं आपको बता दे मध्य प्रदेश के सीम डॉक्टर मुहन यादव आयूश्मान लावबस्तार अव्यान में शामिल हुए भुपाल के शास्ति नगनों उन्होंने बुजर्गों से मुलाकात की उन्हें आयूश्मान भारत योजना की जानकारी दी और फार्म भरवाया योजना के लाभारतियों से बाच्वीत की हमारी आएनित संबद्दात आंजिली सिंग ने बोधी सरकार के आयूश्मान योजना का जो दाइरा है वो आप सत्तर प्लस कर दिया गया तो उसको लेकर ये बात जो है भाजपा ने अपने संकल पत्र में कही है तो इसी अभियान को शुरू करने के लिए बुजर्ग मतदाताओ के पास सियम मोहन यादव आस सुबे पहुचे तो हमारे साथ इस वक वो बुजर्ग मौजूद है जिन से सियम मोहन यादव ने जो फार्म भरवाया है उनको भी जो है आयुश्मान योजना का लाब मिलेगा इसके अलावा अपील भी की है उनोने मैम आज आपके हैं सियम मोहन यादव आय थे किया कुछ चीजें उन्होंने बताई और क्या अनुभव रहा उन्होंने सब चीज बताई कि मतलब यह गरीबों के लिए मतलब पहले था अब यह बुजुर्गों के लिए यह जो बहुत अच्छा लगा और इती दूर से यहां गर्मी के टाइम में अपने समय निकाला उन्हो चेल बोड़ी जी के लिए बहुत साइब मतलब दो आख वह बद लाव दो बात हो गई यहोगा उनो ने कहा है तो बॉलकुल जो मोदी जी की कि गिरएंटी है संकल पतर में उन्होंने कहा है कि जो आईूश्मान योजना का लाव है वो 70 से प्लस जो बुजर्ग है उनको भी दिया जाएगा तो वो जो अभियान है सीम मोहन यादव ने शुरू करा हमारे संद और भी लोग मौजूद है हम उनसे बात करेंगे चलिए तो हम एक और हैं उनसे पूछते हैं आप तो आयूश मान योजना के दाइरे में होंगे स ही मिलती थी इसका दाइरा पिच्छी था तो सकतर वालों को अब मिलेगा तो कैसा लग रहा है अच्छा लगेंगे मिलेगा तो अच्छा लगें नहीं मिले तो बिलकुल आपको बता दे कि भोपाल के शास्त्री नगर पहुचे थे सीम मोहन यादव जहां उन्होंने इस अगरपरसन वेपिन के साथ अंचली सिंग इनस 24 इन 2 7 भोपाल